नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात करेंगे भेड़ के मैनेजमेंट से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी के बारे में, ठीक है। तो देखिए इसमें पहला टर्म है क्लिपिंग। क्या होता है क्लिपिंग? क्लिपिंग का मतलब होता है शरीर से बालों को हटाना, ठीक है। देखिए अगला है शेयरिंग। शेयरिंग का मतलब क्या होता है? भेड़ के शरीर से ऊन को हटाना, ठीक है। भेड़ के शरीर से ऊन को हटाना क्या कहलाता है? शेयरिंग कहलाता है। और देखो जो ये शेयरिंग टर्म है ये सिर्फ और सिर्फ किसमें काम लेते हैं? भेड़ में काम में लेते हैं, ध्यान रखना है आपको। अब देखिए वर्ष में कम से कम एक बार शेयरिंग जरूर करनी चाहिए, वर्ष में कम से कम एक बार शेयरिंग अवश्य करनी चाहिए। अब वो कब करनी चाहिए? यानी कि जब सर्दियां समाप्त हो जाएं उसके तुरंत बाद करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए सर्दियां समाप्त होने के बाद? ताकि जो भेड़ है वो सर्दी का शिकार ना हो, ठीक है। यानी कि भेड़ पर सर्दी का ज़्यादा प्रभाव ना पड़े, इसलिए सर्दियों के समाप्त होते ही हमको क्या करनी चाहिए? शेयरिंग करनी चाहिए। ये तो हो गई साल में एक बार की बात। अब यदि शेयरिंग साल में दो बार करनी हो तो दूसरी बार कब करेंगे? दूसरी बार करेंगे मानसून के समाप्त होते ही, यानी कि जब वर्षा ऋतु खत्म हो जाएगी ना उसके तुरंत बाद शेयरिंग करेंगे। क्यों? क्योंकि मान के चलो जैसे क्या है, हम शेयरिंग कर रहे हैं और शेयरिंग के दौरान शरीर पर कोई कट लग गया, ठीक है, तो जो कट लगा है उसमें संक्रमण की संभावना ज़्यादा रहती है। कब? वर्षा ऋतु में। वर्षा ऋतु में संक्रमण की संभावना ज़्यादा रहती है, इसलिए दूसरी बार हमको शेयरिंग कब करनी चाहिए? वर्षा ऋतु के खत्म होने के बाद। शेयरिंग कब नहीं करनी चाहिए? यानी कि जब अत्यधिक ठंड हो या अत्यधिक गर्मी हो तब शेयरिंग हमको नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि क्या है, जो भेड़ का जो तापमान है शरीर का वो मेंटेन नहीं हो पाएगा। यानी कि जब अत्यधिक ठंड होगी तब अगर हम शेयरिंग कर देंगे तो भेड़ है वो ठंड का शिकार हो जाएगा, और जब अत्यधिक गर्मी है तब अगर हम शेयरिंग कर देंगे तो भी वो गर्मी का शिकार हो जाएगा। तो इसीलिए हमको जब अत्यधिक ठंड हो या अत्यधिक गर्मी हो तब शेयरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, ठीक है। अब देखो, अब हम बात करेंगे शेयरिंग के उपकरणों की। तो कौन कौन से उपकरण हम काम में लेते हैं? एक तरफ तो बात करेंगे हम फ्लॉक साइज की। फ्लॉक साइज का मतलब होता है भेड़ों का झुंड, ठीक है। और दूसरी बात करेंगे उपकरणों की। तो जब फ्लॉक साइज 20 या 20 से कम है तब हम कौन सा उपकरण काम में लेंगे? हैंड शियर काम में लेंगे, ठीक है। और जब फ्लॉक साइज 20 से 150 के बीच में है, 20 से 1 से 50 के बीच में है, तब हम काम में लेंगे हैंड मशीन, ठीक है, जिसको बोलते हैं हम क्लीपर। अगर फ्लॉक साइज 1 से 50 से ज़्यादा है तब हम काम लेते हैं पावर मशीन, ठीक है। ये तो हो गई उपकरणों की बात। अब हम बात करें किसकी? केमिकल शेयरिंग की। तो केमिकल शेयरिंग का मतलब क्या होता है? ऐसी शेयरिंग जिसमें केमिकल का उपयोग किया जाता है। किसका? रसायनों का उपयोग किया जाता है। और देखो केमिकल शेयरिंग में सबसे ज्यादा जो काम में लिया जाता है वो कौन सा केमिकल काम में लिया जाता है? वो लिया जाता है साइक्लोफॉस्फेमाइड। कौन सा काम में लिया जाता है? साइक्लोफॉस्फेमाइड। मोस्ट है भाई, ध्यान रखना है इसको, ठीक है। और क्या काम में ले सकते हैं हम? थैलियम काम में ले सकते हैं, सोडियम सल्फाइड काम में ले सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गई शेयरिंग की बात। एक बार दोबारा से रिपीट कर लेते हैं क्या होता है शेयरिंग। शेयरिंग का मतलब होता है भेड़ के शरीर से ऊन को हटाना, ठीक है।
और जो शेयरिंग है वो कम से कम साल में एक बार जरूर करनी चाहिए। कब करनी चाहिए? सर्दियां समाप्त होने के तुरंत बाद। यदि शेयरिंग साल में दो बार करनी हो तो दूसरी बार कब करेंगे? दूसरी बार करेंगे यानी कि मानसून के तुरंत खत्म होने के बाद, ठीक है, मानसून के समाप्त होते ही दूसरी बार क्या करेंगे? शेयरिंग करेंगे। अच्छा, शेयरिंग कब नहीं करनी चाहिए? जब अत्यधिक ठंड हो या अत्यधिक गर्मी हो तब शेयरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। बात करते हैं कि शेयरिंग के लिए जो सबसे ज़्यादा केमिकल काम लेते हैं वो लेते हैं साइक्लोफॉस्फेमाइड, अगर केमिकल से शेयरिंग करनी है तो। देखिए तीसरा टर्म है इसमें डिपिंग। डिपिंग का मतलब होता है डुबोना। डिपिंग का मतलब क्या होता है? डुबोना। अब डुबोएंगे क्यों पशु को? वो इसलिए डुबोएंगे क्योंकि उस पर उसके शरीर पर जितने भी बाह्य परजीवी हैं, एक्टोपैरासाइट हैं, तो उनको नष्ट करने के लिए। तो देखो क्या होता है डिपिंग, यानी कि बाह्य परजीवियों को नष्ट करने के उद्देश्य से भेड़ों को सल्फर, भेड़ों को सल्फर या आर्सेनिक के कुंडों में डुबोकर बाहर निकालना क्या कहलाता है? डिपिंग कहलाता है। समझ में आ गई परिभाषा? डिपिंग क्यों कराते हैं? यानी कि जो भेड़ होता है उसके शरीर पर कोई भी बाह्य परजीवी है, जैसे मान के चलो टिक्स हो गए, जूं हो गई, चिचड़े हो गए, ठीक है, मक्खी हो गई, तो उनको क्या करना है? नष्ट करना है। इसीलिए क्या करवाते हैं हम? डिपिंग करवाते हैं। अब डिपिंग हमको कब करनी चाहिए? जैसे शेयरिंग का टाइम फिक्स होता है ऐसे ही डिपिंग का टाइम भी फिक्स होता है। कब करनी चाहिए? तो वर्षा ऋतु में, यानी कि जो वर्षा ऋतु के समाप्त होते ही क्या करनी चाहिए? डिपिंग करनी चाहिए, ठीक है। जैसे वर्षा ऋतु समाप्त हो गई उसके बाद करवा सकते हैं हम डिपिंग। और डिपिंग जब करवा देंगे तो डिपिंग कराने के बाद तुरंत करवाते हैं हम शेयरिंग। क्या करवाते हैं? शेयरिंग। ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद है अगर सर्दियां समाप्त हो गई, सर्दियां समाप्त होते ही क्या करेंगे? डिपिंग करेंगे। तुरंत बाद क्या करेंगे? उसके बाद शेयरिंग करेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि वर्ष में कम से कम एक बार डिपिंग अवश्य करानी चाहिए। कब करानी चाहिए वो? तो वो करानी चाहिए सर्दियों के समाप्त होने के तुरंत बाद करानी चाहिए डिपिंग, ठीक है। अब यदि साल में दो बार डिपिंग करवानी हो तो दूसरी बार कब करवाएंगे? तो दूसरी बार करवाएंगे मानसून के समाप्त होते ही, ठीक है। अब देखिए एक साइड हम बात करेंगे बाह्य परजीवी और दूसरी बात करेंगे हम डिप कौन सा काम लेते हैं उसके लिए। तो बाह्य परजीवी जैसे मान के चलो शरीर पर क्या मैगट की संख्या ज़्यादा है, मैगट का मतलब होता है मक्खी, या मक्खी के जो लार्वा होते हैं ना उनको बोलते हैं मैगट, ठीक है। तो उनको नष्ट करने के लिए जो डिप काम लेते हैं वो काम लेते हैं हम सल्फर डिप। क्या काम लेते हैं? सल्फर डिप काम लेते हैं। और शरीर पर जूं या लाइस की संख्या ज़्यादा है तो कौन सा डिप काम लेंगे? डीडीटी या डाई एल्ड्रिन काम लेंगे। डीडीटी की फुल फॉर्म क्या है? डाई क्लोरो डाईफिनाइल डाई क्लोरो क्या होता है? यानी कि देखो समझो, डी का मतलब होता है डाई क्लोरो, ठीक है, इसका मतलब होता है डाईफिनाइल और इसका मतलब होता है ट्राइक्लोरोइथेन, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। और अगर शरीर पर टिक्स या चिचड़ों की संख्या ज़्यादा है तो क्या काम लेंगे? बीएचसी। बीएचसी को बोलते हैं बेंजीन हेक्सा क्लोराइड। और क्या काम लेंगे? आर्सेनिक, ठीक है दोस्तों, ये तो हो गई डिप की बात। अभी हम बात करेंगे डिपिंग की विधि कौन कौन सी है।
तो देखिए एक तो डिपिंग की विधि काम लेते हैं हैंड बाथ। हैंड बाथ कब काम लेते हैं हम? जब फ्लॉक साइज छोटी हो, यानी कि जो भेड़ों का झुंड है ना वो छोटा हो, तब तो काम में लेंगे हम हैंड बाथ। और जब फ्लॉक साइज बड़ी हो तब काम में लेते हैं हम स्विम बाथ, ठीक है। तो देखिए अगला टर्म है डॉकिंग। डॉकिंग का मतलब क्या होता है? डॉकिंग का मतलब होता है जानवर को सुंदर दिखाने के लिए पूंछ को काटना, ठीक है। ये जो डॉकिंग आती है ना ये कॉस्मेटिक सर्जरी का उदाहरण है। अब कॉस्मेटिक सर्जरी क्या होता है? यानी कि जानवर को सुंदर दिखाने के लिए जो हम सर्जरी करते हैं ना उसको ही बोलते हैं कॉस्मेटिक सर्जरी। तो डॉकिंग का मतलब क्या होता है? जानवर को सुंदर दिखाने के लिए पूंछ को काटना। अब ये जो प्रेजेंट टाइम में जो डॉकिंग करते हैं वो किस में करते हैं? तो वो करते हैं एक तो भेड़ में करते हैं और एक कुत्ते में करते हैं, ठीक है। अब किस उम्र पर करते हैं तो उसकी उचित उम्र क्या होगी? देखिए हम बात करते हैं पप। पप क्या होता है? यानी कि जो कुतिया का जो नवजात होता है ना उसको बोलते हैं पप। तो पप में कब करते हैं? तीन से पांच दिन की उम्र पर करते हैं। और जो लैम्ब में करते हैं, लैम्ब क्या होता है? यानी कि जो भेड़ का जो बच्चा होता है, नवजात होता है, उसको बोलते हैं लैम्ब। लैम्ब में करते हैं एक से दो सप्ताह की उम्र पर, ठीक है। देखिए अगला टर्म है ट्रीमिंग। ट्रीमिंग का मतलब क्या होता है? ट्रीमिंग का मतलब होता है काटना, ठीक है। तो खुर को काटना या कान को काटना। अगर हम खुर को काट रहे हैं तो उसको बोल देंगे हुप ट्रीमिंग, ठीक है। और कान को काट रहे हैं तो उसको बोल देंगे ईयर ट्रीमिंग। देखिए अगला टर्म है फिलेइंग। फिलेइंग का मतलब क्या होता है? फिलेइंग का मतलब होता है मृत्यु के बाद जानवर के शरीर से त्वचा को हटाना, क्या कहलाता है? फिलेइंग कहलाता है। अगला है आइंग। आइंग का मतलब क्या होता है? भेड़ की आंखों के चारों ओर से ऊन को हटाना। अब भेड़ की आंखों के चारों ओर ऊन है तो उसको हम क्यों हटाएंगे? ताकि अंधेपन को दूर किया जा सके, ठीक है। यानी कि जो वूल ब्लाइंडनेस होती है उसको रोकने के लिए, यानी कि ऊन से होने वाले अंधेपन को कम करने के लिए हम क्या करते हैं? आइंग करते हैं। अगला टर्म है रिंगिंग। रिंगिंग का मतलब क्या होता है? यानी कि जो नर भेड़ होता है उसको बोलते हैं रैम, ठीक है। तो रैम के पेनिस के चारों ओर से ऊन को हटाना, क्यों हटाते हैं? ताकि समागम को आसान बनाया जा सके। अगला टर्म है टैगिंग। टैगिंग किसको बोलते हैं? टैगिंग का मतलब होता है ईव। ईव क्या होती है? मादा भेड़, ठीक है। तो मादा भेड़ के पिछले हिस्से से ऊन को हटाना क्या कहलाता है? टैगिंग कहलाता है। क्यों हटाते हैं? ताकि समागम को आसान बनाया जा सके। देखिए अगला टर्म है फ्लूसिंग। भाई फ्लूसिंग का मतलब क्या होता है? फ्लूसिंग का मतलब होता है यानी कि प्रजनन मौसम शुरू होने से पहले, प्रजनन मौसम शुरू होने के दो से तीन सप्ताह पहले भेड़ को प्रतिदिन ढाई सौ ग्राम अतिरिक्त दाना देना क्या कहलाता है? फ्लूसिंग कहलाता है। और देखो आपको याद रखना है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ राशन में क्या देते हैं? दाना देते हैं, ठीक है, दाना देते हैं। तो फ्लूसिंग का मतलब क्या होता है? फ्लूसिंग का मतलब यह होता है कि प्रजनन मौसम शुरू होने वाला है, ठीक है। तो प्रजनन मौसम शुरू होने से पहले ही जो भेड़ होता है उसको क्या है, दो से तीन सप्ताह पहले क्या देते हैं हम? ढाई सौ ग्राम एक्स्ट्रा दाना देते हैं, ठीक है। अब ये क्यों देते हैं हम? मल्टीपल ओवुलेशन कराने के लिए। मल्टीपल ओवुलेशन का मतलब ये होता है कि एक साथ एक अंडाशय से दो या दो से अधिक अंडों का बाहर आना क्या कहलाता है? मल्टीपल ओवुलेशन कहलाता है। यानी कि कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि भेड़ है वो एक से अधिक बच्चों को जन्म दे सके, इसलिए देते हैं हम फ्लूसिंग राशन, ठीक है।
देखिए अगला टर्म है स्टीमिंग अप। तो स्टीमिंग अप का मतलब क्या होता है? स्टीमिंग अप का मतलब होता है यानी कि भेड़ में गर्भावस्था राशन को क्या बोलते हैं? स्टीमिंग अप राशन बोलते हैं। अब ये गर्भावस्था राशन क्या होता है देखिए, यानी कि गर्भावस्था के लास्ट ट्राइमेस्टर में, यानी कि लास्ट ट्राइमेस्टर मतलब अंतिम 45 दिन या अंतिम 6 से 8 सप्ताह में प्रत्येक भेड़ को अतिरिक्त 250 ग्राम दाना देना क्या कहलाता है? गर्भावस्था राशन कहलाता है, ठीक है, गर्भावस्था राशन कहलाता है। और भेड़ में गर्भावस्था राशन को क्या बोलते हैं? स्टीमिंग अप बोलते हैं। यानी कि गर्भावस्था के अंतिम ट्राइमेस्टर में जो दिए जाने वाले जो दाने की मात्रा होती है ना, उसको बोलते हैं हम स्टीमिंग अप या गर्भावस्था राशन बोलते हैं। अच्छा ये बताइए कि जो स्टीमिंग अप करते हैं हम, स्टीमिंग अप राशन देते हैं, वो क्यों देते हैं? वो इसलिए देते हैं ताकि जो जीवित मेमनों की संख्या में क्या है, वृद्धि हो सके और बढ़ोतरी हो सके, ठीक है, मेमनों की संख्या में वृद्धि दर तेज हो सके, भेड़ में जो दुग्ध उत्पादन है वो तेज हो सके और मांस और उत्पादन भी बढ़ जाए, इसलिए हम देते हैं स्टीमिंग अप। तो दोनों में आपको अंतर याद रखना है। और देखिए जो स्टीमिंग स्टीमिंग अप होता है और फ्लूसिंग राशन होता है, इसमें सिर्फ क्या देते हैं? दाना देते हैं, यह भी आपको ध्यान रखना है। और उस दाने में जो डी डीसीपी की मात्रा होती है कितनी होती है? पच्चीस परसेंट, और टीडीएन की मात्रा होती है पचहत्तर परसेंट। तो डीसीपी का मतलब क्या होता है? डीसीपी का मतलब होता है डाइजेस्टेबल क्रूड प्रोटीन, ठीक है, और टीडीएन का मतलब होता है टोटल डाइजेस्टेबल न्यूट्रिएंट। देखिए अगला क्वेश्चन, अगला है फ्लीसी क्या होता है? फ्लीसी का मतलब होता है शेयरिंग के समय भेड़ के शरीर से उतारी गई ऊन की परत। जब हम शेयरिंग करते हैं तो उसके शरीर से जो भी ऊन की परत को उतारते हैं उसको क्या बोलते हैं? फ्लीसी बोलते हैं, ठीक है। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया अपना थ्योरी पोर्शन। अब इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं उनको देख लेते हैं हम। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है कि भेड़ के शरीर से ऊन को उतारना क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? शेयरिंग कहलाता है। क्लिपिंग क्या होता है? जानवर के शरीर से बालों को हटाना क्या कहलाता है? क्लिपिंग कहलाता है, ठीक है। फिलेंग क्या होता है? फिलेंग का मतलब होता है यानी कि मृत जानवर के शरीर से त्वचा की परत को हटाना। डॉकिंग क्या होता है? जानवर को सुंदर दिखाने के लिए उसकी पूंछ को काटना, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, मैगट को नियंत्रित करने के लिए कौन सी डिप काम में लेते हैं? तो कौन सी काम लेते हैं? सल्फर डिप काम लेते हैं, ठीक है, ये आंसर होगा सल्फर डिप। तीसरा क्वेश्चन है, शेयरिंग में उपयोग में लिए जाने वाला रसायन है, तो कौन सा काम लेते हैं? कास्टिक पोटास नहीं लेते हैं, कॉपर सल्फेट नहीं लेते हैं, विनेगर नहीं लेते हैं, तो क्या काम लेते हैं? साइक्लोफॉस्फेमाइड काम लेते हैं, और ये सबसे ज्यादा यही काम लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भेड़ में डिपिंग करने का सही समय है, तो डिपिंग कब करते हैं? सर्दियां समाप्त होने के तुरंत बाद ही करते हैं। यदि डिपिंग साल में दो बार करनी हो तो दूसरी बार कब करेंगे? मानसून समाप्त होते ही करेंगे, ठीक है। देखिए पांचवा क्वेश्चन है, भेड़ में विभिन्न क्रियाओं का सही समय है। तो देखिए मानसून समाप्त, क्या करेंगे? शेयरिंग, गलत, पहले करते हैं डिपिंग, ठीक है, ये गलत हो गया। सर्दियां समाप्त, शेयरिंग, ये भी गलत हो गया। गर्मी समाप्त, क्या करेंगे? डिपिंग, बिल्कुल गलत, गर्मियों के समाप्त होते ही हम डिपिंग करते ही नहीं है। अगला है इसमें कि सर्दियां समाप्त हो गई, क्या करेंगे? डिपिंग करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे? शेयरिंग, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है कि भेड़ में गर्भावस्था राशन को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? स्टीम ऑफ राशन कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये अपने कुछ मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन आंसर थे, यहीं कंप्लीट होते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो किसी भी चीज़ में, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन हो और अदर सब्जेक्ट में, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको सॉल्यूशन जरूर मिलेगा, ठीक है। तो धन्यवाद।